जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में रक्षाबंधन पर्व जो है वो कब मनाया जाएगा, राखी बांधने का जो शुभ मुहूर्त है वो कब है, सबसे ज़्यादा शुभ कब है, हम अपने भाइयों को जो राखी है वो कब बांधें, उनसे जो भाई हैं उनकी आयु लंबी हो। भद्रा का साया क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले अगर बात करूँ कि रक्षाबंधन जो है वो कब है, तो साल 2024 में 19 अगस्त को दिन सोमवार को रक्षाबंधन पर्व पूरी विधिवत रूप से मनाया जाएगा। तो आप सभी माताओं बहनों को रक्षाबंधन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। अब बात कर लेते हैं कि रक्षाबंधन पर्व जो है वो किस समय से जो पूर्णिमा तिथि है वो आरंभ हो रही है। तो सुबह 19 अगस्त को दिन सोमवार को जल्दी सुबह तीन बज के चार मिनट पर जो पूर्णिमा तिथि है वो आरंभ हो रही है और रात्रि को ग्यारह बज के पचपन मिनट पर इसका जो समापन है वो हो रहा है। ऐसे में दिन सोमवार को 19 अगस्त को साल 2024 में रक्षाबंधन का जो पर्व है वो मनाया जाएगा। अगर मैं राखी बांधने का शुभ मुहूर्त बताऊं, क्योंकि इस बार शोभन योग का निर्माण हो रहा है तो बहुत ज़्यादा शुभ समय है इस वर्ष राखी बांधने का। और शोभन योग का जो निर्माण है वो हो रहा है सुबह पाँच बज के तिरपन मिनट से लेकर आठ बज के दस मिनट का जो समय है वो सबसे उत्तम है। इस समय शोभन योग का निर्माण हो रहा है, तो इस समय अगर आप अपने भाई को राखी बांधती हैं तो ये सर्वोत्तम है। लेकिन कई बार इस योग में बहुत सारी बहनें राखी नहीं बांध पाती हैं, तो ऐसे में आपको जो राखी है वो दोपहर के एक बज के छियालीस मिनट से लेके शाम के चार बज के उन्नीस मिनट तक भी राखी जो है वो बांध सकती हैं। दो घंटा और सैंतीस मिनट का जो समय है वो आपको मिल रहा है। अगर इस समय भी आप राखी, कई बार बहुत सारी बहनें दूर दराज से आती हैं, मुहूर्त जो है वो नहीं मिल पा रहा है, आप इस समय आ जाती हैं, तो प्रदोष काल में भी एक मुहूर्त बन रहा है शाम को छः बज के छप्पन मिनट से लेकर रात्रि नौ बज के सात मिनट का जो समय है वो दो बज दो घंटे ग्यारह मिनट का है। तो इस बीच भी आप राखी जो है वो बांध सकती हैं। साथ ही साथ इस बार ग्रहों के जो राजा हैं सूर्य भगवान, वो अपनी स्वराशि सिंह राशि पर विराजमान होने वाले हैं, तो बहुत ज़्यादा शुभ समय है। इसके साथ ही बुध और शुक्र जो हैं वो भी इसी राशि में रहेंगे, जिससे जो जिससे जो बुधादित्य और शुक्रादित्य के राजयोग का निर्माण है वो भी हो रहा है। तो ये इस वर्ष बहुत ज़्यादा शुभ समय है राखी बांधने का। वहीं पे अगर मैं भद्रा के साया की बात करूं कि जो भद्रा का समय है वो क्या रहने वाला है, तो जो भद्रा का समय है वो सुबह नौ बज के इक्यावन मिनट से लेके जो समय है वो दोपहर के बारह बज के सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। तो भद्रा के समय बहुत सारे लोग राखी जो है वो नहीं बांधते हैं और अगर आप नहीं बांधते हैं तो इस बीच आपको राखी जो है वो नहीं बांधनी चाहिए। साथ ही साथ सबसे ज़्यादा उत्तम जो है वो सुबह पाँच बज के तिरपन मिनट से लेकर आठ बज के दस मिनट का समय है। ये शोभन योग का निर्माण होगा तो इस समय सर्वोत्तम है, राखी बांध सकते हैं तो इस समय आप बांध लें, क्योंकि जो पूर्णिमा तिथि है वो सुबह तीन बज के चार मिनट से ही आरंभ हो जाएगी। मतलब रक्षाबंधन जो है वो सुबह तीन बज के चार मिनट से पूर्णिमा तिथि आरंभ हो रही है तो तीन बज के चार मिनट से ही रक्षाबंधन जो है वो शुरू हो जाएगा। तो अगर आप सुबह पाँच बज के तिरपन मिनट से लेकर आठ बज के दस मिनट तक राखी बांध लेते हैं, सर्वोत्तम है, बहुत अच्छी बात है। अगर किसी कारण नहीं बांध पाते हैं तो आप दोपहर में एक बज के छियालीस मिनट से लेकर चार बज के उन्नीस मिनट तक जो राखी है वो बांध लें, या आप शाम के समय छः बज के छप्पन मिनट से लेकर रात्रि नौ बज के सात मिनट तक जो राखी है वो बांध सकते हैं। तो तीन शुभ योग जो है वो आप सबके सामने उपलब्ध हैं। आपको जब भी टाइम मिलता है या आप जब भी अपने भाइयों के पास पहुंच पाती हैं तब आप जो राखी है वो बांधें। और इस समय बहुत ज़्यादा योग और संयोग बन रहे हैं क्योंकि शोभन योग का निर्माण हो रहा है, तो आप अपने भाइयों को राखी बांधें और उनकी लंबी आयु की प्रार्थना करें। साथ ही साथ जो भी भाई हैं वो अपनी बहनों से जो पैर हैं वो छूकर आशीर्वाद लें और उनकी सदैव रक्षा करने का प्रण करें। ऐसा अगर आप करते हैं तो ये बहुत ही उत्तम है। और आप सबको रक्षाबंधन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आने वाले 19 अगस्त को आप लोग भी पूरी खुशी-खुशी भाई बहनों का ये अटूट प्रेम और विश्वास जो है वो बनाए रखें और रक्षाबंधन जो है वो मनाएं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं विराम दूंगी इस वीडियो को और आप सभी लोगों को एक बार फिर से रक्षाबंधन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय माता दी दोस्तों।